UP POLICE के सिपाही का वीडियो हुआ वायरल।
यदि आज भी यूपी में हिंदुस्तान में मानवता जिंदी है तो बता दीजिए, उत्तर प्रदेश पुलिस के आरक्षियों को सब दबाते जा रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं। मैं सुबह से भूखा हूँ, मैं किससे कह दूँ, या मेरे माँ बाप थोड़ी है।
कल 10 अगस्त बुधवार से सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। यह वीडियो फिरोजाबाद में तैनात UP POLICE के सिपाही मनोज कुमार का है। वीडियो वायरल होते ही योगी मोदी सरकार की खुली पोल।
मेरा सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है, इस बच्चे आए दिन आप देख रहे हैं कि सिपाही आए दिन आत्महत्या कर लेते हैं, कोई सुनने वाला दबाते जाते दबाते जाते दबाते जाते, आए दिन आत्महत्या करता है सिपाही, मर जाते हैं। चलो यार 2 घंटे का शोक धारण किया, ये लोग मस्त की भी जिंदगी काटते हैं, हमारी कोई जिंदगी की महत्वता नहीं है।
सिपाही के गिरते आंसू ये बताने के लिए काफी हैं कि प्रधानमंत्री 18-18 घंटे किन लोगों के लिए काम कर रहे हैं और बाकियों का क्या हाल है। योगी सरकार में उत्तर प्रदेश कितना खुशहाल है। सिपाही ने रो रो कर उजागर की सिस्टम की सच्चाई।
लोगों ने कोई तो केवल दबाव बनाया जा रहा है भाइयों, देख लो इस आरक्षी पर समस्त उच्च अधिकारियों का आदेश है, साफ पालन करेंगे और हमें रिकॉर्ड दिया जाएगा। कोई सुनने वाला नहीं है इस विभाग में। यदि कप्तान साहब पहले ही सुन लिए होते तो यहाँ तक मुझे आने की आवश्यकता नहीं थी। कप्तान साहब ऐसे निकल के आए, मैंने चयन किया, साहब ये भोजन में से 5 रोटी आप खा लीजिए, अचार खा लीजिए, कम से कम तुम्हें ये तो पता चले कि आपके सिपाही 12 घंटा ड्यूटी करने के बाद में ये रोटियां खा रहे हैं। जिसको यहाँ के आप कुत्तों को डाल दीजिए, क्या आपके बेटा बेटी खा सकते हैं? मैं केवल आपसे ये पूछना चाहता हूँ बस।
मैस में अच्छा खाना न मिलने की शिकायत को लेकर सिपाही मनोज कुमार को वर्दी में सड़क पर हाथों में खाने की प्लेट लेकर आना पड़ा। वह लोगों को प्लेट में रखी रोटी, दाल चावल दिखाकर रोता रहा। उसने कहा कि दाल पानी जैसी मिलती है, कोई अधिकारी सुनने को तैयार नहीं है। 12-12 घंटे नौकरी करने पर भी दो वक्त का भोजन नसीब नहीं।
यदि कप्तान साहब पहले ही सुन लिए होते तो यहाँ तक मुझे आने की आवश्यकता नहीं थी। कप्तान साहब ऐसे निकल के आए, मैंने चयन किया, साहब ये भोजन में से 5 रोटी आप खा लीजिए, अचार खा लीजिए, कम से कम तुम्हें ये तो पता चले कि आपके सिपाही 12 घंटा ड्यूटी करने के बाद में ये रोटियां खा रहे हैं। जिसको यहाँ के आप कुत्तों को डाल दीजिए, क्या आपके बेटा बेटी खा सकते हैं? मैं केवल आपसे ये पूछना चाहता हूँ बस।
आरक्षक मनोज का कहना है कि उसने कई बार अधिकारियों को अवगत कराया, उनसे मिलने की कोशिश की, उनसे फोन पर बात करने की कोशिश की, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। शिकायत करने पर सिपाही को बर्खास्त करने की धमकी।
इतने पर भी मुझे धमकी दी जा रही आ रही महोदय द्वारा, करना द्वारा, मैस मैनेजर द्वारा कि तुझे बर्खास्त करके छोड़ेंगे, इस थाने को तुझे करके जनता के बीच में चला गया।
आप बताइए कि मेरे साथ जात की हो रही है महोदय कि नहीं हो रही है। ये वीडियो माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के डीजीपी महोदय को फोन किया, डीजीपी महोदय के पीएसओ ने मुझसे कहा फोन काट दो वरना बर्खास्त करा के घर भेज दूंगा। मैं डीजीपी का पीएसओ बोल रहा हूँ। एडीजी आगरा साहब को फोन किया लेकिन मेरा फोन नहीं उठाया। आप बताइए मैं किसके बीच में अपनी समस्या लेके जाऊं जब मेरे अधिकारी सुनने के लिए तैयार नहीं है तो।
इस मामले की खबर जब आला अधिकारियों को मिली तो पुलिस की जीप भी वहां मौके पर पहुंच गई। कुछ पुलिसकर्मी मनोज कुमार को जबरन जीप में बैठाकर पुलिस लाइन ले गए। ब्यूरो रिपोर्ट, JANHIT AWAZ, दिल्ली।